नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग 30 MCQs को डिस्कस करेंगे और ये general science के होंगे और जो टॉपिक है हमारे पास है उसका नाम है सब डिवीजन। जो बायोलॉजी के सब डिवीजन हैं, कई सारी ब्रांचेस होती हैं, तो उससे रिलेटेड हम कुछ MCQs डिस्कस करेंगे जो आपके competitive exams में बहुत ज़्यादा पूछे आते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया the scientific study of insect is called. तो देखिए इंसेक्ट की जो स्टडी है जिसमें हम लोग इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहते हैं एंटेमोलॉजी। ठीक है, तो इसमें बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अच्छा, बाकियों के बारे में बता देते हैं। तो मोलस्का की जो स्टडी होती है, ठीक है, मोलस्का की जो स्टडी होती है उसको कहा जाता है मेलेकोलॉजी। पैरासाइटोलॉजी जो है पैरासाइट्स की स्टडी होती है, और इक्थियोलॉजी जो है ये क्या होता है, तो ये फिश की स्टडी है। तो फिश की स्टडी भी याद रखिएगा, फिश की जो स्टडी होती है वो इक्थियोलॉजी कहलाती है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया which of the following subject of data set is associated with the study of concerning population and humanity. तो देखिए पॉपुलेशन की बात अगर करी जाए, ह्यूमैनिटी की बात करी जाए, तो इसकी जो स्टडी है वो इकोलॉजी नहीं है, जेनेटिक्स भी नहीं है, वो डेमोग्राफी होती है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं। अच्छा, वायरोलॉजी क्या होती है, तो वाय, जो वायरोलॉजी है वो एक तरीके से कह सकते हैं क्या है, तो वायरस की जो स्टडी होती है उसको वायरोलॉजी कहते हैं। तो वायरोलॉजी के बारे में याद रखिएगा, वायरस की स्टडी कहलाती है क्या, वायरोलॉजी। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला सवाल देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है, study of zoology deals with. तो जूलॉजी जो है वो किसकी स्टडी होती है, तो एनिमल्स की तो स्टडी होती है, लेकिन लिविंग के साथ साथ डेड एनिमल्स की भी स्टडी होती है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो both living and dead animals will be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। फोर्थ क्वेश्चन में कहा गया the study of flower is called. Flower की जो स्टडी होती है, मतलब फूल की जो स्टडी है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं एंथोलॉजी। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और आपको समझनी है कि ये जो पैलिनोलॉजी है, एग्रोस्टोलॉजी जो है तो कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, क्रॉप से रिलेटेड है। ठीक है, ग्रास से रिलेटेड आप कह सकते हैं इसको कि ग्रास की जो स्टडी है एग्रोस्टोलॉजी हो जाएगी। पैलिनोलॉजी क्या होती है इसके बारे में याद रखिएगा, जो डस्ट की स्टडी होती है, ठीक है, डस्ट की जो स्टडी है उसको बोलते हैं पैलिनोलॉजी। और फ्रेनोलॉजी क्या होता है, तो स्कल जो होता है, जो खोपड़ी होती है, उसके ऊपर जो छोटे छोटे से बम्स आ जाते हैं, तो बम्स के आने से हम लोग जो है कि ये कह सकते हैं कि मेंटल ट्रेट्स क्या होंगे उसको हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मतलब इंसान क्या सोच रहा है उसको जब प्रेडिक्ट किया जाता है तो उस स्टडी को कहते हैं फ्रेनोलॉजी। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया the comparative study of different cultures and scientific explanation is known as. तो देखिए जब कई सारे कल्चर की स्टडी करी जाती है, उसके साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन की स्टडी करी जाती है, तो उसको क्या कहा जाता है, तो इसको कहते हैं हम लोग एथनोग्राफी। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो सही है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं स्टडी ऑफ प्रॉपर्टीज। यहाँ पर थोड़ी सी स्पेलिंग गलत हो गई है, इसके लिए आप परेशान मत होइएगा। तो study of properties, P R O होना चाहिए, properties and methods of biological system found in nature and the use of this knowledge in mechanical work. अब देखिए जो बायोलॉजिकल सिस्टम है कई सारे नेचर में जो प्रेजेंट है और उसका यूज किया जाए कहाँ पर, मैकेनिकल वर्ल्ड में। ठीक है, तो ऐसी स्टडी को क्या कहा जाता है, तो ऐसी स्टडी को बोलते हैं बायोनिक्स। क्या बोलते हैं, बायोनिक्स बोलते हैं।
नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में कहा गया अंडर पैलियो बॉटनी। अब देखिए पैलियो जहां पर भी लग जाए, पैलियो शब्द समझ जाएगा ये फॉसिल से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? फॉसिल से रिलेटेड है। बॉटनी का मतलब क्या होता है? तो प्लांट्स के फॉसिल की बात, मतलब बॉटनी में अगर आप देखेंगे प्लांट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं बॉटनी में, तो फॉसिल जो है किसके फॉसिल की बात करी जाएगी? प्लांट्स के फॉसिल की जब स्टडी करी जाती है तो उसको बोला जाता है पैलियो बॉटनी। तो यहाँ फॉसिल ऑफ एनिमल है तो ये गलत हो जाएगा, एक तरीके से पैलियो जूलॉजी हो जाएगा। एल्गे भी गलत है, फंजाई भी गलत है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नॉन ऑफ दी अबव हो जाएगा। हमने आपको बताया इसके रीजन क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, rearing of silk worm is known as. तो सिल्क वर्म की जो रियरिंग होता है, रियरिंग का मतलब आप ये याद रखिएगा जैसे कल्टीवेशन होता है, तो कल्टीवेशन ऑफ सिल्क वर्म को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहते हैं। ठीक है, तो सिल्क वर्म के बारे में थोड़ा सा ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर अगले उस पे आते हैं। तो देखिए अच्छा इसी में कुछ बातें और बताएं। एपीकल्चर जो है वो बी से रिलेटेड है, मधुमक्खी से रिलेटेड होता है। हॉर्टिकल्चर आप देखेंगे तो फ्लावर से रिलेटेड होता है, फूल से रिलेटेड है। ठीक है, उसका जब कल्टीवेशन किया जाता है तो उसको हॉर्टिकल्चर कहेंगे। फ्लोरिकल्चर भी कहीं ना कहीं फ्लावर से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया honey bees are used in, तो हनी बीज किसमें यूज करी जाती है? तो एपीकल्चर में यूज करी जाती है, बताया भी हमने आपको। ठीक है, अगले में आते हैं which one of the following is not correctly matched, कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो पहला दिया गया है फ्लावर, फ्लोरिकल्चर है, बिल्कुल ठीक है। क्रॉप जो है एग्रोनॉमी कल्टीवेशन है, ये भी सही है। इसके बाद वेजिटेबल दिया गया हॉर्टिकल्चर, तो हॉर्टिकल्चर जो है वेजिटेबल नहीं आएगा, वेजिटेबल का जो कल्चर होता है उसको बोलते हैं ओलेरी कल्चर। ठीक है, क्या बोलते हैं? ओलेरी कल्चर बोलते हैं। तो ओलेरी कल्चर याद रखिएगा, ओलेरी कल्चर जो होता है that is related to vegetable. तो वेजिटेबल का जहां पर भी एक तरीके से कल्टीवेशन होता है तो उसको बोलते हैं क्या, उस, उस मेथड को बोलते हैं ओलेरी कल्चर। ठीक है, फ्रूट का जो कल्टीवेशन होता है या फ्रूट की जो फार्मिंग होती है उसको पोमोलॉजी कहते हैं, ये भी स्टडी सही है। तो इसमें कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, तो सी ऑप्शन करेक्टली मैच नहीं है। इलेवन में कहा गया which of the following is not correctly match, फिर से वही है कि कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो एपीकल्चर दिया है, हनी भी है, बिल्कुल ठीक है। इसके बाद दिया गया सेरीकल्चर, सिल्कवॉर्म बिल्कुल ठीक है। पिसीकल्चर जो है वो लाख जो है, लाख से, लाख का पिसीकल्चर नहीं होता है, इंसेक्ट्स ऑफ लाख इसकी कल्चर नहीं है। पिसीकल्चर होता है फिश, ठीक है, pisciculture is related to fish. तो फिश का जो कल्चर होता है, फिश का जो कल्टीवेशन होता है उसको कह सकते हैं पिसीकल्चर। ठीक है, rearing of fish is called fish pisciculture. और हॉर्टिकल्चर जो है फ्लावर से रिलेटेड है, तो कौन सा गलत हो जाएगा? सी ऑप्शन इसमें गलत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे आते हैं, which one of the following is correctly match. अब आपको बताना है कौन सा करेक्टली मैच है। तो यहाँ पर कुछ आपको वर्ड्स दिए और उसकी कुछ मीनिंग्स दी गई हैं। जैसे लेक्सिकोग्राफी दिया गया है तो कंपाइलेशन ऑफ डिक्शनरी, तो डिक्शनरी का जो कंपाइलेशन है उसको लेक्सिकोग्राफी बोलते हैं, यही ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, बाकी अगर आप देखें तो फी, जो फिलोलॉजी दिया गया है, फिलोलॉजी में कहा गया है पोस्टल स्टैम्प्स को कलेक्ट करना फिलोलॉजी है। ठीक है, तो ये गलत है। तो जो स्टडी ऑफ लैंग्वेजेस होती है, जो लैंग्वेजेस की स्टडी होती है, चाहे वो ओरल फॉर्म में हो या रिटन फॉर्म में हो, तो उसको क्या कहते हैं? फिलोलॉजी कहते हैं। ठीक है, इसके बाद आते हैं एंटोमोलॉजी की बात अगर थोड़ी सी कर दिया है तो एंटोमोलॉजी भी हम लोग ने देखा था, जो स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स होती थी उसको क्या कह रहे थे, एंटोमोलॉजी कह रहे थे, ठीक है। आइकोनोग्राफी हम देख चुके हैं, जो आइकन्स होते हैं उसकी जो स्टडी होती है उसको आइकोनोग्राफी कहते हैं। लेक्सिकोग्राफी इज रिलेटेड टू, देखिए लेक्सिकोग्राफी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किससे रिलेटेड है, कंपाइलेशन ऑफ डिक्शनरी से रिलेटेड है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया the study related to plants being used as vegetable. तो देखिए ऐसे प्लांट जो वेजिटेबल की तरह यूज करते हैं, या ये कह सकते हैं वेजिटेबल की जो स्टडी होती है या वेजिटेबल का जो कल्चर होता है वो क्या कहलाता है, अभी हमने आपको बताया था इसके बारे में, इसको बोलते हैं ओलेरी कल्चर। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। बाकी हम बता चुके हैं फ्लोरिकल्चर फ्लावर से रिलेटेड है, पोमो कल्चर फ्रूट से रिलेटेड, हॉर्टिकल्चर भी फ्लावर से रिलेटेड है। नेक्स्ट पे आते हैं which one of the following is produced through viticulture. Viticulture से क्या प्रोड्यूस होता है, तो विटी याद रखिएगा विटीकल्चर से ग्रेप्स प्रोड्यूस होते हैं, तो ग्रेप्स का जो कल्चर होता है उसको बोलते हैं विटीकल्चर। नेक्स्ट पे आते हैं 16 में व्हाट इज वर्मी कल्चर। देखिए वर्मी कंपोस्टिंग आप लोग ने सुना होगा, वर्मी जब भी आ जाए, वर्म, वर्म क्या होते हैं, वॉर्म्स होते हैं, वर्म मतलब एक तरीके से वॉर्म्स, ठीक है। तो वॉर्म्स का जो कल्टीवेशन होता है, जो रेजिंग होती है वॉर्म्स की, उसको क्या कहा जाता है, वर्मी कल्चर कहा जाता है। तो साइंस ऑफ रेजिंग वॉर्म्स, तो वॉर्म्स को ग्रो करना या रेज करना, इसको कहा जाता है वर्मी कल्चर। क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए वही सेम क्वेश्चन है, अलग तरीके से पूछा गया है। वर्मी कल्चर में जो वॉर्म यूज होते हैं, ठीक है, वॉर्म कौन से होते हैं, तो इसको बोलते हैं अर्थ वॉर्म, ठीक है, अर्थ वॉर्म होते हैं, अ, वर्मी कल्चर में वॉर्म की तरह, ठीक है। मतलब जो वॉर्म यहाँ पर बात हो रही है जिस वॉर्म की वर्मी कल्चर में, वो कौन से वॉर्म्स हैं, अर्थ वॉर्म है। अब अर्थ वॉर्म को क्यों रियर किया जाता है, तो आपको पता होगा फार्मर्स फ्रेंड होता है, ठीक है। फार्मर्स फ्रेंड अगर पूछा जाए तो भी आप यही बताइएगा कि वर-, अर्थवॉर्म को ही फार्मर का फ्रेंड भी कहते हैं। और क्यों कहते हैं, क्योंकि ये सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाता है, सॉइल की क्या करता है, फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया द स्टडी ऑफ जेरेंटोलॉजी। अब ये जेरेंटोलॉजी क्या होता है, थोड़ा सा नया नाम है। जेरेंटोलॉजी का मतलब होता है जब कोई बूढ़ा हो जाता है इंसान, तो बूढ़े इंसान की जो स्टडी होती है उसको क्या कहते हैं, जेरेंटोलॉजी कहते हैं। तो यहाँ पर old age will be the correct answer. Next पे आते हैं जेनेटिक्स डील्स विद। अब जो जेनेटिक्स है, जेनेटिक्स में आप जानते होंगे जीन्स, क्रोमोसोम्स के बारे में बात होती है, ठीक है। तो जेनेटिक्स जो है वो किससे डील करता है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो पहला ऑप्शन दिया है मेंडल्स लॉ गलत है, ऑर्गेनिक इवोल्यूशन दिया है ये भी गलत है, इसके बाद त-, तीसरा दिया है डीएनए स्ट्रक्चर अगर देखा जाए तो ये भी गलत है, हेरिडिटी एंड वेरिएशन यही इसका आंसर सही है, ठीक है। तो जेनेटिक्स अगर आप देखेंगे तो मेनली हेरिडिटी और वेरिएशन से रिलेटेड है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया the branch of studying, uh, dealing with the old age and ageing. तो देखिए एजिंग बुढ़ापे की बात करी जाए या बूढ़े होने की बात करी जाए, जो एजिंग प्रोसेस है उससे रिलेटेड जो स्टडी है उसको क्या बोलते हैं, जेरेंटोलॉजी कहते हैं, अभी हमने आपको बताया था। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट पे देखते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है।
The study of ageing is known as, तो बताया वही सेम क्वेश्चन है, तो gerontology will be the correct answer. Question number second पे आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योग्राफी में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेडोलॉजी जो है वो किसकी स्टडी है। पेडोलॉजी जो है, यहाँ से कंफ्यूज मत होइएगा, पेडोलॉजी जो है वो एटमॉस्फेयर की स्टडी नहीं है, पॉल्यूटेंट्स की स्टडी नहीं है, सीड्स की स्टडी नहीं है, किसकी स्टडी है, सॉइल की। तो सॉइल की स्टडी याद रखिएगा पेडोलॉजी है, ठीक है। और कभी-कभी एक चीज और पूछी जाती है, एडेफिक, ठीक है, एडेफिक वर्ड जो है ये किससे रिलेटेड है, तो ये भी याद रखिएगा सॉइल से ही रिलेटेड होता है। नेक्स्ट पे आते हैं the study of bones are under which of the branch of the science of, मतलब science की कौन सी ब्रांच से बोन्स रिलेटेड है, मतलब स्टडी ऑफ बोन्स क्या कहलाएगी, तो ओस्टियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। इसको याद करने का तरीका यह है कि बोन्स में जो डेफिशिएंसी होती है, ठीक है, मतलब बोन्स कभी-कभी हॉलो हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं ऑस्टियो, ठीक है, ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है। तो ऑस्टियोपोरोसिस याद रखिएगा, ऑस्टियोपोरोसिस जो है वो किसकी बीमारी है, कौन सी चीज़ की बीमारी है, तो ये बोन्स की बीमारी है, उसमें बोन्स जो होती है हॉलो हो जाती हैं, ठीक है। आर्थराइटिस आप लोग ने सुना होगा, उससे कुछ रिलेटेड है। नेक्स्ट पे आते हैं the study of snakes is called, जो सांपों की स्टडी है उसको क्या बोलते हैं, तो सर्पेंटोलॉजी बोलते हैं, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट में देखिए क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ है, फिलाटेलिस्ट क्या करते हैं। तो फिलाटेलिस्ट की बात अगर करी जाएगी तो फिलाटेलिस्ट क्या करते हैं ये आपको पता होना चाहिए, तो ये स्टैम्प कलेक्ट करते हैं। क्या करते हैं, स्टैम्प को कलेक्ट करते हैं। देखिए कॉइन्स का भी कोई कोई क्वेश्चन पूछा जाता है कि कॉइन्स का जो कलेक्ट करते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा कि जो लोग कॉइन्स कलेक्ट करने की हॉबी रखते हैं उनको क्या कहा जाता है। नेक्स्ट में आते हैं ट्वेंटी सिक्स में कहा गया find out the odd one out from the following. अब इसमें से अलग कौन सा है ये आपको बताना है, तो फिजियोलॉजी जो है वो अलग नहीं है, पैथोलॉजी, फिजियोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी अगर आप देखेंगे तीनों बायो से ही रिलेटेड है, लेकिन जो साइकोलॉजी है इसको बायो से रिलेटेड नहीं कह सकते, थोड़ा सा अलग हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो है ये तीनों के तीनों जो है बैक्टीरिया वायरस मतलब इन सब चीज़ों से रिलेटेड है, लेकिन ये बैक्टीरिया वायरस से रिलेटेड नहीं है, ये बिल्कुल अलग है। इसमें एक तरीके से मेंटल चीज़ों को चेक किया जाता है, मेंटल इंसान अगर इल होता है तो उसको यहाँ पर क्योर करने की बात करी जाती है, कैसे उसको चेक किया जाएगा, कैसे उसको क्योर किया जाएगा, वो यहाँ पर डिस्कशन होता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में कहा गया हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है। देखिए आप लोग ने देखे होंगे कई सारे पेड़ ऐसे हैं जिनको अब नई टेक्नोलॉजी आ गई कि पेड़ों को सॉइल की आवश्यकता नहीं है, तो क्या कहते हैं उनको वाटर में रखते हैं और वाटर में वो जो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जैसे नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया, तो ये सब न्यूट्रिएंट्स इसी पानी में डाल दिए जाते हैं और इसी पानी में क्या होता है पेड़ उग जाता है। तो इस स्टडी को क्या कहते हैं, हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। तो plant without soil enrichment is called hydroponics, तो यहाँ पर यही ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में कहा गया लिथोट्रिप्सी क्या होता है, ठीक है, लिथोट्रिप्सी, ट्रिप्सी नहीं है ट्रिप्सी है। अब लिथोट्रिप्सी थोड़ा सा नाम भी कठोर है, तो कठोर चीज को ब्रेक करने की जो स्टडी होती है उसको लिथोट्रिप्सी कहते हैं। तो क्या हो जाएगा, art of writing on stones गलत है। Breaking of kidney stone through rays, तो रेज के थ्रू जो रेज होती हैं कई सारी बड़ी, ये कह सकते हैं कि एनर्जेटिक रेज हैं जिनके थ्रू क्या किया जाता है किडनी स्टोन्स को ब्रेक किया जाता है। आप लोग ने लेजर सर्जरी सुनी होगी, तो वही कुछ इसी से रिलेटेड है, लिथोट्रिप्सी इसी को ही कहते हैं।
नेक्स्ट पे आते हैं। अच्छा, कभी कभी पूछा जाता है कि ये जो किडनी में स्टोन होता है ये किस चीज़ का होता है, तो ये होता है कैल्शियम ऑक्सलेट का। याद रखिएगा, नाम याद रखिएगा, कैल्शियम ऑक्सलेट होता है ये, ठीक है। स्टोन का मतलब ये नहीं है कि रॉक है कोई, ये कैल्शियम ऑक्सलेट है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 में कहा गया है the the scientific study of algae is known as. अब देखिए एल्गे की जो स्टडी होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एल्गे की स्टडी क्या कहलाती है ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो एल्गे, एल्गे जो है इसकी स्टडी जूलॉजी नहीं कहलाएगी, जूलॉजी में भी आपने देखा था एनिमल्स की स्टडी थी, ठीक है, बॉटनी में प्लांट्स की स्टडी थी, ठीक है, बैक्टीरियोलॉजी में बैक्टीरिया की स्टडी थी। तो यहाँ पर हम लोग इसको ऑर्डर आउट करके भी कर सकते हैं। तो फाइकोलॉजी जो है ये क्या है, तो ये एल्गे की स्टडी होती है। लास्ट क्वेश्चन है आज का, इसमें देखिए कहा गया है मैच द कॉलम करना है। जैसे बर्ड्स की जो स्टडी है अभी हमने आपको बताया था, बर्ड्स की स्टडी क्या है, तो ऑर्निथोलॉजी होती है, ठीक है। इन्वायरमेंट की स्टडी इकोलॉजी कहलाती है। फॉसिल्स की स्टडी बताया था, पैलियो जहाँ पे आ जाएगा वो फॉसिल हो जाएगा। इनहेरिटेंस क्या होता है, जेनेटिक्स से रिलेटेड है। तो इस तरीके से ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो हम लोग ने डिस्कस किए। इसके अलावा और भी कई सारे MCQs हैं जो पहले से ही प्लेलिस्ट में लगा दिए गए हैं, प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव exams की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्कूल एंट्रेंस exam की तैयारी कर रहे हैं, स्कूल में कोई exam की तैयारी कर रहे हैं, तो आप ये सारे वीडियोज़ से अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।